जंगल की जंदगी में आपका स्वागत है आज हम धर्ती पर सबसे ज्यादा डरावने और आकरशक सापों में से एक मामबा की दुन्या में गोता लगा रहे हैं अपनी घातक गती, विश और चपलता के लिए जाना जाने वाला ये साप खत्रनाक और विसमयकारी दोनु है आए से नस्दीक से देखे मामबा एक पतला सुन्दर साप हैं जिसके चिकने तराजू इसे एक आकरशक रूप देते हैं आम धारणा के विपरीद प्रसिद ब्लैक मामबा काला नहीं होता वास्तों में इसका रंग घ्रे से लेकर जैतून हरा होता है इसका नाम इसके मूँ के अंदर गहरे लगभग स्याही जैसे काले रंग की परत से पढ़ा है जिसे ये खत्रा महसूस होने पर चेतावनी के तौर पर दिखाता है दूसरी और ग्रीन मामबा का रंग चम्तीला हरा होता है जिसे ये जंगल की छत्री में लगभग अध्रिश हो जाता है दोनों प्रजातियों का सिर्टा बूट के आकार का होता है जो उनके डरावने रूप को और भी बढ़ा देता है ये साप प्रभाव शाले रूप से लंबे होते हैं ब्लक मामबा की लंबाई 14 पीट या लगभग 4.3 मीटर तक हो सकते है जो इसे दुनिया के सबसे लंबे विशैले सापों में से एक बनाता है हाला कि आम तोर पर वे लगभग 8 से 10 पीट या 2.5 से 3 मीटर के होते हैं ग्रीन मामबा थोड़ा छोटा होता है जो आम तोर पर लगभग 6 से 8 पीट या 1.8 से 2.5 मीटर तक बढ़ता है दोनों प्रकार अपनी लंबाई के हिसाब से हलके होते हैं जिससे वे अविश्वस नेरूप से तेज और फुर्तीले शिकारी बन जाते हैं जंगल में मामबा औस्तन लगभग 11 साल तक जीवित रहते हैं कुछ कैद में 15 साल तक जीवित रह सकते हैं जहां वे शिकारियों और अनिक पत्रों से सुरक्षित होते हैं अपने प्राक्रितिक आवाज में बड़े जानवरों के साथ मुढभेड या मनुश्यों के साथ संखर्ष के कारण उनका जीवन छोटा हो सकता है लेकिन जंगल में भी ये साम जीवित रहते हैं कठोर अफ्रकी परिद्रिशिमित बन अपने के लिए बने हैं अपनी बेजोड गती चपरता और शतिशाली विश के कारण माम बाजानवरों के सामराज में सबसे प्रभावी शिकारियों में से एक हैं उनके खुबसूर्ती और खत्रनाथ पन उन्हें धर्ती पर सबसे प्रतिश्ठित सांपों में से एक बनाता है देखने के लिए धन्यवाद लाइक करना सबसक्राइब करना और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि जंगली के जंदगी पर और भी बेहतरीन वन जीव सामगरी के साथ अपड़ेट रहें